अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, I am नूर और आज की क्लास में हम Chinese phrases को urdu instruction के साथ पढ़ना सीखेंगे। आज का जो हमारा वर्ड है वो है how much, यानी कि एक क्वेश्चन का वर्ड है। इससे रिलेटेड आज हम अपने सेंटेंसेस को देखेंगे। How much Chinese में हम इसको कहेंगे तो शाओ। तो शाओ मीन्स क्वांटिटी, एक मिकदार कितनी है। चलिए अब मेरे साथ देखते हैं कि इसको हम सेंटेंसेस में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे पास आज का जो फर्स्ट सेंटेंस है वो है कि हम किसी से किसी प्रोडक्ट के बारे में कैसे सवाल पूछ सकते हैं, जैसे कि what is the price of this product. अगर आप किसी Chinese मार्केट में गए हैं, अगर आपने कोई प्रोडक्ट ख़रीदनी है तो उसके लिए हमारे पास इंग्लिश में सेंटेंस है what is the price of this product. इसको हम Chinese में कैसे बोल सकते हैं? Chinese में हम इसके लिए जो सेंटेंस इस्तेमाल करेंगे वो है च छान फिन श तो शाओ छेन। च छान फिन श तो शाओ छेन के मीन्स इसकी क्या प्राइस है। या आप as a student, as a businessman ये सेंटेंस आप अपनी मार्केट में इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास आता है नेक्स्ट सेंटेंस कि अगर हमने किसी दोस्त से या Chinese किसी कोलीग से उसका नंबर लेना हो तो उसके लिए हमारे पास इंग्लिश में सेंटेंस है what is your mobile number, कि आपका मोबाइल नंबर क्या है। इसको हम Chinese में इस्तेमाल कर सकते हैं नीदा शोची हाओ मा शिर तो शाओ। नीदा शोची हाओ मा शिर तो शाओ, ये मीन्स आपका मोबाइल नंबर क्या है। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। हमारे पास जो नेक्स्ट सेंटेंस है वो है हमारे लगेज को लेके, हमारे सामान को लेके जो हम अपने साथ कैरी करते हैं। अगर आप किसी बस स्टेशन पे हैं, ट्रेन स्टेशन पे हैं या एयरपोर्ट पे हैं और आप अपने लगेज सामान के बारे में कंफ्यूज हैं तो आप वहाँ पे ये क्वेश्चन कर सकते हैं how much luggage can I take, कि मैं अपने साथ कितना लगेज लेके जा सकता हूँ। Chinese में हम इसके लिए सेंटेंस इस्तेमाल करेंगे वो खई ताई तो शाओ शिंगली। वो खई ताई तो शाओ शिंगली के मीन्स मेरे साथ जो लगेज है उसकी क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए कि मैं इसको अपने साथ कैरी कर सकूं। वो खई ताई तो शाओ शिंगली। नेक्स्ट सेंटेंस हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंस है। जब आप China में जाएं, एयरपोर्ट से आपने कोई ना कोई गाड़ी तो रेंट में लेनी होगी ताकि आप अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंच सकें। तो इसके लिए हम अपना सेंटेंस इस्तेमाल करेंगे what is the fare to Beijing. यहाँ बीजिंग के बाद आप अपना कोई भी डेस्टिनेशन का सिटी या प्लेस लगा सकते हैं। Chinese में हमारे पास इसके लिए सेंटेंस है छी बीजिंग दा छाफे शि तो शाओ।
去北京的车费是多少 कि मीन्स उसका कार का रेंट या उसका फेयर कितना है। नेक्स्ट हमारे पास है, अगर हम किसी सुपर मार्केट में जाएं, हमने अगर क्वांटिटी यानी कि वन के जी, टू के जी या क्वांटिटी के हिसाब से कोई सामान ख़रीदना हो तो उसके लिए हमारे पास एक एग्जांपल के तौर पे सेंटेंस है, what is the price of one K G apples, कि वन के जी एप्पल की क्या प्राइस है। 一公斤苹果是多少？一公斤苹果是多少？一公斤 means one K G. Student, यहाँ तक हमारी अपनी क्लास कंप्लीट हुई। अगर आप कोई भी टॉपिक या ग्रामर पार्ट को Chinese में सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी सजेस्ट कीजिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।